अरे ये क्या, अब तक तो हमने फिल्मों में ही नकली police को देखा था, अभिनेता भी होते थे, अभिनेत्री भी होती थी, लेकिन अब तो रील नहीं लेकिन रियल लाइफ में ये सब देखने को मिल रहा है, और वो भी बिहार में। यकीन नहीं होता, आप भी देख लीजिए, police का काम अब नकली police भी कर रही है। क्या हुआ, सुनकर हैरान हो गए ना आप? गजब का कानून है भैया। अब सवाल ये कि क्या यही है सुशासन बाबू का शासन, जहां police की नाक के नीचे चल रहा था फर्जी थाना और police को इसकी भनक तक नहीं लगी, और वो भी पूरे 8 महीने। जी सही सुना आपने, 8 महीने से जालसाज इस फर्जी थाने को चला रहे थे। वाह रे सुशासन बाबू, गजब कर दिया पुलिसिया व्यवस्था को। अपराधी फरार रहते हैं और फर्जी police वालों का बोलबाला रहता है। क्या ये जंगल राज की शुरुआत तो नहीं? अब आइए आपको बताते हैं इस फर्जी थाने की पूरी कहानी क्या है। दरअसल बिहार के बांका शहर के बीचों बीच होटल में फर्जी police वाले और फर्जी अफसरों की एक टीम बनाकर फर्जी थाना चलाया जा रहा था। ये फर्जी थाना बांका थाने से महज आधा किलोमीटर दूर अनुराग होटल में चल रहा था। हैरानी की बात यह है कि बांका थाना के नाक के नीचे ये थाना 8 महीने से चल रहा था, लेकिन police को 8 महीने तक इसकी भनक तक नहीं लगी। अभी रुक जाइए, ये अधूरी दास्तान है, आगे सुनेंगे तो हिल जाएंगे, क्योंकि इस थाने में डीएसपी, इंस्पेक्टर, दारोगा, महिला दारोगा और सिपाही तक तैनात थे। मुंशी और कांस्टेबल तक सभी काम कर रहे थे। ये सभी टिप टॉप वर्दी में रहते थे और पुलिसिया कार्रवाई भी करते थे। मजेदार बात तो यह है कि इस फर्जी थाने में तैनात महिला दारोगा को रिवॉल्वर की जगह कट्टा दिया गया था, कट्टा। साथ ही यहां काम करने वाले सिपाही को हर रोज 500 रुपए की दिहाड़ी मिलती थी। अब आइए आपको बताते हैं इस फर्जी थाने का खुलासा क्या हुआ, यह भी जानना जरूरी है। इस पूरे मामले का खुलासा तब हुआ जब फर्जी थाना चला रहे डीएसपी पर बांका के नगर थाना अध्यक्ष शंभू यादव की नजर पड़ी। दरअसल हुआ यूं कि नगर थाना प्रभारी शंभू यादव गश्त के लिए निकले थे। इसी दौरान गांधी चौक से शिवाजी चौक के पास उन्होंने police की वर्दी में एक युवक को देखा। युवक की वर्दी पर डीएसपी का बैच लगा हुआ था। उसके हाव भाव से थाना प्रभारी को शक हो गया, जिसके बाद उसने युवक को बुलाकर पूछताछ की तो फर्जी थाने का खुलासा हो गया। अब इस मामले का खुलासा होने के बाद 5 लोगों की गिरफ्तारी की बात भी सामने आ रही है। खैर, हैरान परेशान करने वाले इस मामले से एक बात तो साफ हो गई है कि ये बिहार है और बिहार में कुछ भी हो सकता है। Bureau report, news world India.